तो चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर टू, जो कि है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट सा चैप्टर जिसका नाम है Principles of Management. अब इस चैप्टर के थ्रू हम समझेंगे कि पहले तो प्रिंसिपल का मीनिंग क्या है, फिर Principles of Management का मीनिंग क्या है, उसके बाद हम ये पढ़ेंगे कि उसका नेचर कैसा है, मतलब कि उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। फिर हम ये भी देखेंगे कि कुछ-कुछ थियरिस्ट जो है जिन्होंने इन प्रिंसिपल्स के बारे में अपना अपना पर्सपेक्टिव लिखा है, तो हम श्रीमान हेनरी फेयोल और श्रीमान फ्रेडरिक टेलर के बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये चैप्टर के अंदर हम कवर करने वाले हैं Principles of Management. Let's begin. चलिए भाइयों तथा भाइयों की बहनों, अब हम पढ़ेंगे Principles of Management. तो what do you understand by the word principles? Management तो आपने समझ लिया कि मैनेजमेंट का मतलब है art of getting things done by others. लेकिन जब मैं पूछूँ प्रिंसिपल्स, तो सबसे पहले ना बहुत कॉमन सा एक आंसर मिलता है, सर रूल्स, रेगुलेशंस, गाइड्स या गाइडलाइंस, फिर ऑर्डर्स या any kind of such restrictions. तो बेसिकली अगर मैं आपसे कहूँ कि आप सभी का आंसर करेक्ट है, तो आप क्या मानोगे? आपको मानना यही है कि आपका आंसर करेक्ट है। अब इसके अंदर हम समझेंगे कि प्रिंसिपल की डेफिनेशन बेसिकली होती क्या है। तो principles are such kind of rules and regulations which guide you through your processes. ये बेसिक उसका मीनिंग होता है। But when I say Principles of Management, तो चलिए मित्रों हम पढ़ते हैं टेक्सचुअल हिसाब से कि प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट या प्रिंसिपल्स ये क्या होते हैं। तो बेसिकली प्रिंसिपल्स एक प्रकार की बकलोली है। अब बकलोली को हम इंग्लिश में कहते हैं स्टेटमेंट। अब ये कैसा स्टेटमेंट है? तो भैया ये समझ लो कि ये कुछ इस प्रकार का स्टेटमेंट है जो हमें गाइड करता है। किस चीज में गाइड करता है? हमें गाइड करता है, मतलब फिजिकल और मेंटल। तो फिजिकल का मतलब है एक्शन और मेंटल का मतलब है थॉट्स। तो basically principle is such a statement which provides us a guideline for our thoughts and our actions. दूसरी बात, ये एक प्रकार का फाउंडेशन है, मतलब कि ये हमारा बेस है। किस चीज का? बोले सर पूरी सिस्टम का एक बेस है। कौन? प्रिंसिपल। और ये सिस्टम किस चीज की है सर? चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे वो बिहेवियर या बिलीफ हो, इन सब का फाउंडेशन कौन है? एक, और वो है हमारा प्रिंसिपल। इसका मैं अगर आपको एग्जाम्पल दूं तो आपने ना बरसों से अपने दादा दादी को ये बोलते हुए सुना है कि हम अपने सिद्धांतों के विरुद्ध नहीं जाएँगे।
और इसका मतलब है कि उनके जो सिद्धांत है वो ही सिद्धांत है उनके Principles ऑफ your life. और वही चीज हम अगर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से देख ले तो basically they are such a kind of fundamental facts या फंडामेंटल ट्रुथ्स जो हम बिलीव करते हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस के लिए बहुत जरूरी है। दूसरी बात कि ये किस प्रकार के होते हैं, तो बोले ये ब्रॉड होते हैं। ठीक है, जब मैं कहूँ ब्रॉड तो इसका मतलब है कि इसमें कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप्स दोनों ही कवर होंगी। तो ब्रॉड का मतलब यहाँ पे क्या है कि सर ये क्यों हुआ और वो कैसे हुआ, ये दोनों के बीच में जो भी अंतर है वो हमें कौन सिखाता है? प्रिंसिपल्स। और दूसरी बात कि जब भी हम डिसीजन मेकिंग प्रोसेस करते हैं उसमें भी हमें किसकी जरूरत पड़ती है, तो बोले सर बहुत सिंपल है, प्रिंसिपल्स की। क्यों? उसका एक रीजन है। आप समझिए कि अगर मैं कोई चीज के बारे में सोच रहा हूं तो जिसको हम अपनी साइड से संस्कार बोलते हैं ना, वही ऑर्गेनाइजेशन के संस्कार जो है वो ही उसके क्या है, Principles of Management. तो बेसिकली एक मैनेजर अपने घर से कोई भी मेंटालिटी लेकर आया हो, लेकिन जब वो ऑर्गेनाइजेशन में आता है तो उसे ऑर्गेनाइजेशन के संस्कार और संस्कृति के हिसाब से चलना पड़ता है। और यही संस्कार कौन देता है? Principles of Management. तो बेसिकली यहाँ पे हमने चार चीजें पढ़ी। पहला स्टेटमेंट, जो क्या करता है, गाइड करता है। किस चीज को? दो चीजों को, थॉट और उसकी एक्शंस को। उसी से हम ये भी पॉइंट बना सकते हैं कि यही है एक फंडामेंटल सत्य कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन का। दूसरी बात, प्रिंसिपल जनरली करते क्या है? तो बोले सर प्रिंसिपल जनरली एक फाउंडेशन, एक बेस क्रिएट करते हैं जिसके ऊपर हमारा पूरा ऑर्गेनाइजेशन का सिस्टम बिल्ट है। And the last point is कि ये एक प्रकार की गाइडलाइन है, मैनेजर को किस प्रकार से सोचना है वो सोचने का एक लाइन और लेंथ देने वाले भी कौन होते हैं? The Principles of Management. चलिए अब पढ़ते हैं कि Principles of Management का स्वभाव कैसा है, मतलब कि nature of Principles of Management. तो my dear students, हमने मैनेजमेंट की कैरेक्टरिस्टिक में पढ़ा था कि मैनेजमेंट एक ह्यूमन प्रोसेस है। तो अगर प्रोसेस ह्यूमन प्रोसेस है तो उसको चलाने वाले जो प्रिंसिपल्स हैं वो भी कैसे होंगे? ह्यूमनिफाइड ही होंगे। इसका मतलब है कि हम यहाँ ह्यूमन बिहेवियर की बात करेंगे, जिसका मतलब है कि हम जो भी प्रिंसिपल्स बना रहे हैं ना, वो किसी ना किसी प्रकार से एक तो बनाने वाला भी ह्यूमन है, ऊपर से उसको चलाने वाला मैनेजर भी ह्यूमन है, और उसे फॉलो करने वाला मतलब इंप्लीमेंट करने वाला वर्कर भी ह्यूमन है। तो बेसिकली जब टॉप से लेके बॉटम तक ह्यूमंस ही ह्यूमंस है, तो हमारे Principles of Management किस पे डिपेंड करेंगे भैया?
वो डिपेंड करेंगे ह्यूमन बिहेवियर पे। दूसरी बात, जब मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा तो हमने ये पढ़ा था मैनेजमेंट यूनिवर्सल है, हर जगह चलता है। तो मेरे प्यारे मित्रों, अगर मैनेजमेंट हर जगह चलता है तो उसको बनाने वाले प्रिंसिपल्स वो भी तो यूनिवर्सल ही होंगे ना। तो basically I want to say this, whether the organization is small or the organization is big, whether the organization is financial, economical, political, social, religious, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ले लो, उन सब के अपने अपने संस्कार और संस्कृतियां होती ही है। Which means that के हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर Principles of Management भी होंगे, जिसका मतलब है कि Principles of Management भी यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है। तीसरी बात, अगर कोई प्रिंसिपल की बात करता है तो प्रिंसिपल जो कैरेक्टर है वो तो साइंस वाला कैरेक्टर हो गया। तो जब साइंस वाला कैरेक्टर आता है तो मेरे प्यारे मित्रों कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन तो होना जरूरी है। इसका मतलब ये है कि भैया सिचुएशन बदली तो हमारे प्रिंसिपल्स भी बदलेंगे। और इसका मतलब बहुत सिंपल सा ये है, मैं एग्जाम्पल के साथ बता सकता हूं कि फॉर एग्जाम्पल कोविड के सिचुएशन में organisations were all shut down, but then there were some educational institutions, they started off with their online career, और इस ऑनलाइन करियर को अपने हाथ में लेकर वो अपने हिसाब से अब काम कर रहे हैं, जिसका फायदा आप अभी इसी वीडियो से उठा रहे हैं। तो मेरे प्यारे मित्रों, कहने का मतलब यही है कि कहीं वो कोविड का कॉज हुआ, उसकी इफेक्ट ये आई कि ऑनलाइन एजुकेशन सेक्टर भी ग्रो करने लगा। तो वही cause and effect relation Principles of Management में भी होते हैं। और एक बात, क्या इस प्रकार से अगर हम डिफरेंट सिचुएशंस में डिफरेंस ला सकते हैं तो क्या हम Principles of Management को फ्लेक्सिबल नहीं बोलेंगे? ऑफ कोर्स बोलेंगे। तो बेटा बहुत सिंपल सी बात है, मैं अपने हिसाब से सोचता हूं, तुम अपने हिसाब से सोचते हो। तो जब सोचने का नजरिया सबका अलग-अलग है तो भैया Principles of Management भी हर ऑर्गेनाइजेशन के अपने मैनेजर पे डिपेंड करते हैं और वो भी डायनेमिक एंड फ्लेक्सिबल रखते हैं। क्यों? क्योंकि कभी भी बिजनेस एनवायरनमेंट में चेंजेस आ सकते हैं और अगर बिजनेस एनवायरनमेंट में चेंजेस आए तो उन चेंजेस को इनकॉर्पोरेट करना जरूरी है, वरना तुम पिछड़ी प्रजाति के कहलाओगे। तो बेसिकली अगर आपको अपने आप को पिछड़ा हुआ नहीं कहना है तो चेंज करो, और अगर चेंज करना है तो तुम्हें ना सिर्फ ऊपर ऊपर से चेंज नहीं करने पड़ेंगे बेटा, फाउंडेशन से चेंज करना पड़ेगा। तो फाउंडेशन से चेंज करोगे, इसका मतलब ये है कि Principles of Management से चेंज करोगे, मैनेजमेंट भी चेंज होगा। फिर एक बात ये कहने जा रही है कि कंटिजेंसी भी होती है Principles of Management में। अब Principles of Management में कंटिजेंसी का क्या मतलब है? तो basically when I say contingency, I mean to say that अगर कोई इवेंट है जिसका हैपनिंग नॉन हैपनिंग मुझे पता नहीं है, पर मेरे ऑर्गेनाइजेशन के जो संस्कार है उस हिसाब से मैं किसी भी सिचुएशन में अपने आप को रख सकता हूं। यही चीज को कहा जाता है contingency in Principles of Management. और सबसे आखिर में एक पॉइंट लिखा है जो मेरे पीछे लिखा हुआ है, और वो मेरे पीछे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि हर एक व्यक्ति या हर एक प्रिंसिपल बेटा ऐसे ही सपने में आया हो और लिख दिया हो, ऐसा संभव बिल्कुल नहीं है, है ना। जब आप लोगों ने हेनरी फेयोल या फ्रेडरिक टेलर के बारे में सुना तो वो दोनों भी ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रहे व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी बुद्धि के हिसाब से और ज्यादा तो ऑब्जर्वेशंस के हिसाब से चेंजेस उन्होंने किए हैं। तो basically when I say Principles of Management का नेचर, तो I mean to say they are based on practice and experimentation, which means that कि समय परिवर्तन होना तो जरूरी है, होता भी है, और उन हिसाब से लोगों में जो चेंजेस आते हैं वो चेंजेस मुझे पकड़ने पड़ेंगे, प्रॉब्लम्स जो क्रिएट हो रहे हैं वो मुझे सॉल्व करने पड़ेंगे बीइंग अ मैनेजर। तो सबसे पहली बात कि मेरे प्रिंसिपल्स भी मैं बदलूंगा, लेकिन वो किस बेसिस पे बदलूंगा? तो भाइयों बहनों उसका आंसर है प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंटेशन। मतलब देखो, कोई ऐसा फिक्स प्रिंसिपल कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में होता नहीं है, वो हर अंतराल में, मतलब कि समय से समय में वो बदलता रहता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने जो पढ़ा वो ये पढ़ा कि Principles of Management का नेचर क्या है। तो पहला उसका नेचर है it is based on human behaviour, which means that it is governed by humans and it is also a general guideline to their action. दूसरी बात, अगर मैं नेचर में बात करूं तो वो ये है कि वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, मतलब कि मैं दुनिया के किसी भी कोने में चला जाऊं, हर ऑर्गेनाइजेशन के अपने अपने संस्कार है।
फिर वो संस्कार किस पे डिपेंड करते हैं भैया? समय पे डिपेंड करते हैं। मतलब कि वो डायनेमिक भी है, फ्लेक्सिबल है। जैसे कि रिवाज जिस तरह चेंज होते हैं तो संस्कार और संस्कृति भी थोड़ी-थोड़ी चेंज करनी पड़ती है। उसी हिसाब से अगर देखूं तो ये जो चेंजेस आ रहे हैं एनवायरनमेंट में, मेरे सराउंडिंग में, वही चेंजेस मुझे अपने प्रिंसिपल्स में करना भी जरूरी है। तो when I say this kind of changes, you don't know the outcome of the changes. So you need to be prepared about those outcomes, and being prepared about those outcomes means contingency.